तो दोस्तों, अब हमको पता लग चुका है कि एरे कैसे बनाते हैं, और एरे को कैसे define करते हैं, एरे को अगर display कराना है तो उसको कैसे करते हैं, अब बारी है एरेस functions की, अब क्योंकि एरे functions के लिए बहुत ही जादा है, और अगर आपको पूरा detail में चेक करना है तो आप php.net पर चेक कर सकते हैं, लेकिन अभी मैंने एक file बना दी है, जिसमें maximum जो important function है, वो सारे के सारे डाल दी हैं, अब मैं यहां से directly paste करके, और इनकी working आपको बताऊंगा, क्योंकि अगर मैं इनको type करूंगा, तो काफी time-based होगा, लेकिन मैं नहीं चाहता है कि आपका, ज्यादा time based हो, तो मैं यहां से copy किया, first, और PHP block start किया पहले, PHP, और control V, अब यहां पर हम देख रहे है, array push, array shift, array pop, array unshift, और यह हमार पास एक array है, जो हमने पहले भी create किया था, इसमें हमारे पास array key values है, जो इसकी positions है, 0 position पे 1, 1 position पे 3 and so on, और array pop, array pop क्या करता है, last element, जो इस array का last element होगा, उसको यहां से remove कर देगा, और हमको display कर देगा, तो array pop यहां से इसको value को निकाल लेगा, और उसी तरह array push, नाम सी पता लग रहे है, पुष करेगा यह array को, array one में, जो भी हम, इसका first value होती है, वो होती है, array जिसके अंदर हमने push करनी है value, और दूसरी, कॉमा लगा के, हम first value, हितेश, जो हम यहां पे push करेंगे, last में, और रेनॉत, जो हम उसकी बाद push करेंगे, और वैसे ही, array shift, array shift क्या करता है, first element को remove करेगा, और unshift first element में, हमारी जो भी value होगी, वो डालेगा, जैसे कि, यहां पे, first value यहां पे डाल देगा, और उसको print कर देगा, तो हम देखते हैं, इसका, हम, refresh मारेंगे, और आप देख सकते हैं, सबसे पहले हमारा जो array था, उसमें से third value इसने remove कर दिया है, जो कि हमारा function है array pop, उसके बाद array push ने हितेश और रेनौत को last में, दो element add कर दिया है, और unshift ने first element remove पर दिया है, जो कि 1 था, और अब three, first element बन चुका है, और वैसे ही, array unshift ने first को, इसके अंदर डाल दिया है, आप देख सकते हैं, यहां पे first आ गया है, जीरो position बे और three वापिस आगे shift हो गया, तो यह थे shifting, array के अंदर हम कैसे value, first value डालते हैं यह निकालते हैं, array के अंदर, अब हम अगला check करेंगे, जो कि array product, array product simply जो भी हमारा array होगा, उसके अंदर के values को multiply कर देता है, हम इसके जगास को paste करेंगे, echo array product, हम इसको display करेंगे, और स्वारी यहां पे हम पहले, okay echo है हमाँ पे, तो value आचुकिया है, 72, तो यह था हमारा product of array, के हमने सबकी सबको product कर दिया, अब suppose के यहां पे, एक string भी है हमारे पास, और string है 2, अब हम जब इसको देखेंगे, तो इसने 2 से multiply कर दिया, इसका मतलब, यहां पे अगर कोई भी string हो, तो उसके साथ भी multiply कर देगा, लेकिन अगर यहां पे 2, हिटेश, यह string है, तो इस case में क्या होगा, देखते हैं, इस case में कोई change नहीं हुआ, इसमें basically यह PHP क्या करता है, कोई भी string को जैसे भी convert कर सकता है, वैसे भी convert करके उसको multiply कर देता है, इस case में इसने हिटेश का कोई logic नहीं पता लगा इसको, कि इसमें किस number में convert करें, इसलिए इसने simply 2 से ही multiply कर दिया इसको, ऐसे अगर कोई भी string हो, तो वो उसको ignore करेगा, और जो भी उसके number होंगे, उससे multiply कर देगा, तो यह था हमारा array product, अब हम देखते हैं array random, तो array random क्या करता है, किसी भी array से, अगर हम यह array random function apply करते हैं, तो उसमें से हम जो भी value यहां specify करेंगे, randomly उतनी value वो उस array से ठालेगा, और एक नई array में डाल देगा, और अगर हमने किसी भी array को print कराना है, तो हम printr function यूज करते हैं, लेकिन अगर हमने किसी single variable जो के array नहीं है, उसको print कराना है, तो हम eco यूज करते हैं, तो अगर हम इस case में, अगर हम eco करते हैं, rand की value, तो वो simply answer देगा array, क्योंकि अगर हमने array की value देखनी है, तो हमको printr यूज करना पड़ता है, तो अगर हम चेक करते हैं, तो यहाँ पर आगे हमारी 0 और 1, अगर हम refresh मारते हैं, तो देख सकते हैं, अगर हम अगला function देखते हैं, array search, मैं आपको यहीं भी पता देता हूँ, बैसे, array search, array search क्या करते हैं, जो भी value देते हैं, उसकी key return कर देता है, जैसे माल लोगे हम इसको देखें, तो इस case में, हमारा जो array है, वो है color red, drink water, blood red, तो इसमें हमने array search किया है, water, हमने water की value search किया, वो second, array 2 में, तो water की value, to drink, to drink answer, दे गए, दे, तो उसके बाद हम देखेंगे, array reverse, copy, paste, array reverse, इसमें हमने एक input ली, और इसमें array में एक string डाली, PHP, एक हमारा पास नंबर है, 4.0 double है, यह floating point, वो इसके बाद हमने एक और array डाल दिया, इसके अंदर, जिसके value है green and red, तो जब हम array reverse input में apply करेंगे, तो यह क्या करेगा, कि इसको reverse कर देगा, इस array को first में लाएगा, और इसके बाद 4 और इसके पीएच्पी last करेंगे, चेक करते हैं, स्वरी, save नहीं किया, तो पीएच्पी 4 and square array, लेकिन आप एक चीज दियान दें, कि जब हमने simply यहाँ पे बिना true के जब इसको लगाया, तो इसने इसकी position को चेंज नहीं किया, मतलब यह zero position पे पीएच्पी था, और first position पे 4 था, और array था third position पे, sorry second position पे, तो इनकी positions चेंज नहीं हुए है, देख सकते हैं, zero पे array बन गया है, इनकी positions वहीं पे रही है, zero वहीं पे है, लेकिन array जीरो position पे आएगा, लेकिन अगर हम true पास करते हैं, तो यह साथ में उसकी values को भी reverse कर देता है, यह case important तब है, अगर हमारी जैसे first value, अगर मान लो यहाँ पे, हमारा first name है, और last name है, या फिर हमारा कुछ important number, या फिर कोई row number, और उसका नाम है, तो अगर हम इसको reverse करते हैं, true नहीं लगाते हैं, तो हमारे सबके row number पी change हो गए, लेकिन इस case में, हमारी values जो है, key जो है, वो उसी के साथ रहेगी जैसे, जो थी, तो आपको यह लग गया होगा पता, अब हम देखते हैं, array replace, array replace, अब हमने एक array लिया है, array और second लिया है, दूसरा array और third में, हमने एक ही value लिया है, two, four, five, six, हमने कॉमा नहीं दिया है, इसलिए एक ही pocket के अंदर ही है, यह 2456 है, तो हम जो array replace है, उसमें कितने भी value डाल सकते हैं, यहाँ पर हम array four भी डाल सकते हैं, five भी डाल सकते हैं, लेकिन यह करेगा क्या, जो सबसे last वाला array होगा, जो third array होगा, उसकी position आप देख सकते हैं, zero position भी 2456 है, तो जो हमारा resulting array होगा, वो हमारा zero position पे one के जगा यह होगा, और उसके बाद हमारा six, seven, eight, और यह सारी value replace हो जाएंगी उपर से, चलो देखते हैं, तो आप देख सकते हैं, zero position पे यह six, seven, eight, और अगर यहाँ पे एक और value होती ही, तो वो भी यहाँ पे आ जाती ही, क्योंकि replace हो जाती ही, यहाँ पे zero से, तो आप को यह भी लग गया होगा पता, यह था array replace, उसके बाद हम देखेंगे, short, तो array short, मैंने PHP रिमूव को दिया, तो array short क्या करता है, simply, जो भी हमारा value होगी, जो भी हमारी यह value, इसको zero के order में कर देगा, तो हमने सबसे पहले देखा, A, B, L, O, alphabet wise इसने सार के शारे short कर दिया है, और अगर हम यहाँ पर आर short कर दें, तो यह उल्टा हो जाएगा सार का सारा, अब देख सकते हैं, इसमें, जो first word था, वो सबसे पहले आएगा, और इसके बाद B, उसके बाद L, और इसके बाद O, और वैसे ही हमारा आर short होता है, अगर हम यहाँ पर आर short कर दें, तो अब यह values उल्टी हो गिया है, A, B, L, O, लेकिन आप एक चीज़ दियान दें यहाँ पर, यहाँ पर 0 position, पर 0, यह position चेहन नहीं होई है, जैसे की इसकी same है, देख सकते हैं आप, की 0, 1, 2, 3, अगर हम उल्टा भी कर देतें, अगर हम short करतें, तब भी 0 पर हमारा apple आजाएगा, A, और यही है, R और इसमें, और इसके बाद हमारा आजाता है, short, A short, AR short, अब आपको यह भी दिखाते हैं, copy, paste, तो यहाँ पर हमारा पास same वही value है, और उसके बाद हमने A short किया है, A short क्या करता है, जो हमारी values होती है, उसके हिसाब से shorting करता है, लेकिन इसमें हमारी, जो हमारा key है, वो भी साथ में उसके change होगा, पिसले वाले में हमारे key change नहीं हुआ था, zero position, one position key, same थी value, लेकिन इसमें ऐसा नहीं होगा, ऐसे हम देख सकते हैं, 10th line, ओके, यहाँ पर दो वर PHP आगी है, यह पर हम remove कर देते हैं, तो आप देख सकते हैं, Apple, A, B, L, O, तो आया ही आया है, साथ में इसकी keys भी इनके साथ ही रही है, तो अगर हम इसको AR short कर दें, तो वो है A reverse shorting, तो उसमें क्या होता है, हमारी values उल्टी हो जाएंगी, वैसे ही जैसे हमने, reverse R short के case में देखा था, लेकिन इस case में, keys भी इसके साथ ही रहेंगी, तो अगला case हमारा आजाता है, K short, जो हमारा simply, K shorting होती है, K shorting जैसे नाम बता लग रहा है, keys के साब से shorting होगी, जैसे कि हमारी 0, 1, 2, 3, फिर जो भी हमारी जैसे A है, तो A पहले आएगा, B बाद में आएगा, उसके बाद C, उसके बाद D, और अगर हम K, R कर दें, तो वापिस होई result उल्ट हो जाएगा, लेकिन इसमें values और key साथ में रहती है, हम पहले save करें, और यहाँ पर आके refresh, तो आप देख सकते हैं A, B, C, D, और अगर हम यहाँ पर R कर दें, सेव करें, उसके बाद हमारी सारे की सारे value उल्टी हो जाएंगी, और इसमें keys भी साथ में उल्टी हो गई, आप देख सकते हैं, तो यह हमारे six type की shorting थी, तो यह हमारे जो mostly used हमारे जो functions होते हैं, array के case में वो हैं, और अगर आपको थोड़ी भी problem आपको लगता है कि आपको समझ में नहीं आया है arrays, तो please videos को वापिस देखी, और अगर आपको कोई function और important लगता है, तो आप php.net में देख सकते हैं, यह website php की है, जो php की जितनी भी documentation है, सारी इस websites में होती है, तो यह वापिस में बता रहा हूँ आपको, क्योंकि basically जो php है, उसमें हमारे पस दो चीज़े होती है, या तो एक object होता है, जो मैं आपको बाद में करांगो, और एक होता है array, जितनी भी हमारी values होती है, जितनी भी हमारी, जो भी हम password fetch करते हैं, अगर आपको array ढंक से आता है, तो php आपको बहुत easy लगेगी, और array बस php नहीं है, वैसे जावास जितनी भी language है, array बहुत important topic है, तो इसमें थोड़ा ढंक से करो उसको, और फिर हम मिलते हैं अगले वीडियो में, जहांपे हम थोड़ा, और देखेंगे हमारे data types boolean, तो thank you,